नमस्कार, मैं डॉ शशि देपाल। आज हम बात करेंगे बीए सेकेंड ईयर के एक चैप्टर युद्ध एवं कूटनीति और इसके अंतर्गत हम बात करेंगे पंजाब की, अर्थात आंग्ल सिख संघर्ष के बारे में हम चर्चा करेंगे। मुगल अत्याचार के खिलाफ सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गोविंद सिंह ने सिखों को एकता के सूत्र में बांधने के लिए धर्म को सैनिक शक्ति के रूप में परिवर्तित कर दिया और सिखों की स्थिति को जो है और अधिक मजबूत बनाया गया। सिख जाति जो एक धार्मिक समुदाय थी जिसको सैन्य शक्ति के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। गुरु गोविंद सिंह ने खालसा की स्थापना की, जिसका गठन लोकतांत्रिक पद्धति पर किया गया और अब गुरु का पद समाप्त कर ग्रंथ साहिब जो सिखों का एक पवित्र ग्रंथ है, सिख संप्रदाय के मार्गदर्शक माने जाने लगे। और गुरु गोविंद सिंह और उनके बाद में उनके सेवक बंदा बैरागी ने मुगल साम्राज्य से डटकर लोहा लिया। उनकी मृत्यु के पश्चात सिखों की जो स्थिति है उसको मुगल साम्राज्य ने मुगल साम्राज्य को भारी क्षति पहुंचाई और सिख एक बड़ी शक्ति के रूप में जो है वो परिवर्तित होने लगे। अहमद शाह अब्दाली के बाद अव्यवस्था का लाभ उठाते हुए सिखों ने अपनी स्थिति को और अधिक सुदृढ़ बनाया और पंजाब उस समय सिखों के छोटे छोटे राज्य जिन्हें मिस्ल कहा जाता था, उस बारह मिसलों में जो पंजाब है वो विभक्त था, सिखों का राज्य विभक्त था। कालांतर में महाराजा रणजीत सिंह ने इन मिसलों को संगठित, एक शक्ति के रूप में संगठित किया और इस प्रकार से एक मजबूत शक्ति के रूप में पंजाब राज्य का उदय हुआ। बारह मिसलों के का जो प्रभाव है वो सहारनपुर से अटक और मुल्तान से कांगड़ा और जम्मू तक व्याप्त था और ये मिसल जो है वो छोटे-छोटे गणराज्यों के समान थी और एक दूसरे से ये पृथक और स्वतंत्र थे और इनमें आपस में थोड़ी सी पारस्परिक जो एकता का आधार था वो एक ही जो था धार्मिक संप्रदाय और खालसा से क्योंकि संबंधित थे तो आपस में इनके अदरवाइज़ ये आपस में एक दूसरे में एक इकाई के रूप में नहीं थे। इन इस दृष्टि से इन बिखरे हुए राज्यों को एकीकृत करने करके एक प्रबल राज्य के रूप में, एक प्रबल शक्ति के रूप में परिणत करने का कार्य जो है वो महाराजा रणजीत सिंह ने किया। महाराजा रणजीत सिंह के पिता महासिंह सुकरचाकिया मिस्ल के मुखिया थे और उनकी माँ राजकौर जो जिंद जो मिस्ल थी वहाँ की थी और जब वे बारह वर्ष के ही थे तब उनकी जो पिता थे उनकी मृत्यु हो गई और ऐसे में उनकी माँ जो है वो उनकी संरक्षिका बनी।
1799 में अफ़गानिस्तान के जमान शाह की मदद से उन रंजीत सिंह ने लाहौर पर अधिकार कर लिया और उसके पश्चात 1802 में अमृतसर को भी अपने राज्य में मिलाया और अमृतसर का जो स्वर्ण मंदिर के रूप में जिसे हम जानते हैं, उसमें सोने के गुंबद का निर्माण करवाया। 1806 में लुधियाना पर अधिकार कर लिया और साथ ही साथ में नाभा, जिंद, अम्बाला, थानेश्वर, नारायणगढ़ और फिरोजपुर आदि पर भी अधिकार कर लिया और इस प्रकार से अपने साम्राज्य को विस्तृत और मजबूत संगठित जो है वह बनाया गया रणजीत सिंह के द्वारा। 1808 में लॉर्ड मिंटो ने सर चार्ल्स मेटकाफ को संधि वार्ता के लिए पंजाब भेजा, रणजीत सिंह के पास भेजा और 25 अप्रैल 1809 को अमृतसर की संधि हुई, जिसके तहत कंपनी राज्य की सीमा सतलज के पार तक तय कर दी गई और पूर्व की ओर सतलज रणजीत सिंह की सीमा निर्धारित कर दी गई। और इस प्रकार से रणजीत सिंह ने अपने साम्राज्य को मजबूत बनाया और आ, साथ ही साथ में यहाँ पर हम एक बात का और उल्लेख करेंगे कि अफ़गानिस्तान के शाह सुजा ने रणजीत सिंह से सहायता मांगी थी और रणजीत सिंह ने इस को इस मदद के बदले शाह सुजा के द्वारा कोहिनूर का हीरा भेंट किया गया, जिसकी हम आगे के अध्याय में भी चर्चा करते हैं कि कोहिनूर का हीरा किस प्रकार से एक इम्पॉर्टेंट वो था। सत्ताईस जून अठारह सौ उनचालीस को रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई और उसके पश्चात अंग्रेज़ों और सिखों के बीच, यहाँ पर भी हम अंग्रेज़ों का देखते हैं कि इस समय तक अठारह सौ उनचालीस तक अंग्रेज़ भारत में एक बहुत लंबे चौड़े क्षेत्र पर अपना अधिकार अपना कर चुके थे और अब अंग्रेज़ों की स्थिति काफ़ी अधिक मजबूत हो गई थी और इसके पश्चात रणजीत सिंह तक सिखों की स्थिति और अधिक सुदृढ़ रही, लेकिन उसके पश्चात जो है धीरे धीरे पंजाब की स्थिति कमज़ोर होने लगी और रणजीत सिंह के बाद की जो उनके उत्तराधिकारी है उनकी कमज़ोरी और बात अनुशासनहीनता का लाभ उठाकर अंग्रेज़ जो है या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो पंजाब को अपने ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाना चाहती थी और इस प्रकार से अंग्रेज़ों और सिखों के बीच में युद्ध प्रारंभ हुए, जिन्हें हम आंग्ल सिख संघर्ष के नाम से जानते हैं और जिनके हम आगे के अध्याय में चर्चा करेंगे।